हाय एवरीवन, आई होप आप सब अच्छे होंगे। अभी ये मैं वीडियो बनाने वाला तो नहीं था यार, बट काफ़ी बच्चों का कमेंट आ रहा था कि भैया एक्सपेक्टेड कट ऑफ बता दीजिए फोर्थ राउंड का क्या होगा, क्योंकि इतने अनसर्टेन कट ऑफ मतलब जा रहे हैं। फर्स्ट राउंड में काफ़ी अच्छा इंक्रीजमेंट दिखा था, सेकेंड राउंड में तो बिल्कुल ना के बराबर इंक्रीजमेंट दिखा, थर्ड राउंड में फिर से ह्यूज इंक्रीजमेंट दिखा। बच्चों को फिर से यही लग रहा है कि भैया क्या फोर्थ राउंड में कट ऑफ डिक्रीज़ होगा, ज़्यादा इंक्रीज नहीं होगा। तो देखो मैं मतलब यार ऑफिशियल तो नहीं बता सकता, बट मैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ आपको बता रहा हूँ, ठीक है। और ये मैंने ये डाटा मैंने लिया है जो कि 2022 का सेवेंथ राउंड का कट ऑफ है। इसी के अराउंड ही आपका जो अपना नेक्स्ट राउंड होने वाला है फोर्थ राउंड, तो देखो ऑफिशियली फोर्थ राउंड बोला गया है, बट स्पॉट राउंड जो होएगा फिफ्थ। तो ये जो कट ऑफ है ना, ये फोर्थ एंड फिफ्थ राउंड का ही समझ लो कट ऑफ है आपका। जो मैं अभी जो भी रैंक्स बता रहा हूँ, अगर आपके इतने रैंक्स हैं तो आपके 95% चांसेस हैं कि आपको फोर्थ या फिफ्थ राउंड तक आपको सीट अलॉट हो जाएगा, ठीक है। मैं भी आपको बता दे रहा हूँ ये फोर्थ एंड फिफ्थ राउंड का ही जाएगा कट ऑफ, ठीक है, because इस बार यही हो रहा है, आपको मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो जो जनरल वाले बच्चे हैं, अगर आपकी रैंक 2600 के आसपास है, ठीक है, तो आपको जो नेक्स्ट फोर्थ राउंड होने वाला है एंड जो एक स्पॉट राउंड तो होंगे, तो स्पॉट राउंड जो फिफ्थ अपना अनाउंस होगा, तो फोर्थ या फिफ्थ जिस भी बच्चे का 2600 जनरल में रैंक है उसको डेफिनेटली 95% चांसेस हैं कि फोर्थ या फिफ्थ राउंड में सीट मिल जाएगा। सिमिलरली बात करते हैं एससी वाले बच्चों के लिए। एससी वाले बच्चों का जिनका रैंक 650 के आसपास है या 650 के अंदर है, 650, तो आपको डेफिनेटली 95% चांसेस हैं कि फोर्थ या फिफ्थ, फोर्थ नहीं तो फिफ्थ राउंड तक तो सीट अलॉट हो जाएगा, फोर्थ नहीं फिफ्थ राउंड तक तो सीट अलॉट हो ही जाएगा, ठीक है। मैं फोर्थ एंड फिफ्थ राउंड का कट ऑफ बता रहा हूँ, एक्सपेक्टेड है, अभी एकदम ऑफिशियल नहीं है, तो आप लोग 100% रिलाई नहीं करना, ये एक प्रिडिक्शन है, ठीक है। एंड आई होप देखना ये काफ़ी एक्यूरेट होगा, क्योंकि मैंने काफ़ी रिसर्च करके ही ये बनाने का ओपिनियन अपना क्लियर किया, वरना मैं बनाने वाला नहीं था। सिमिलरली बात करेंगे एसटी वाले बच्चों के लिए, जिनका भी रैंक 330 के आसपास है, ठीक है, जिनका भी रैंक 330 के अंदर है, डेफिनेटली आपको फोर्थ फिफ्थ राउंड तक सीट अलॉट हो जाएगा कोई ना कोई, ठीक है। ठीक है, सिमिलरली अब हम बात करने वाले हैं जनरल ईडब्ल्यूएस वाले स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है, कि उनका क्लोजिंग रैंक क्या जा सकता है जो जनरल ईडब्ल्यूएस वाले अपने बच्चे हैं, ठीक है। तो उनका देखो जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है फोर्थ एंड फिफ्थ राउंड का, वो अगर आपका रैंक 450 के अंदर है, ठीक है, या साढ़े चार सौ के आसपास रैंक है आपका, तो डेफिनेटली यार 95% चांसेस, 90% चांस आपके बनते हैं कि आपको फिफ्थ राउंड तक, फोर्थ राउंड, फिफ्थ राउंड तक, फिफ्थ राउंड तक तो सीट अलॉट हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप मेक श्योर करके चलना, ठीक है। और हाँ, ये ना कट ऑफ इस तरीके से है क्योंकि अभी आप देखना जो थर्ड राउंड का कट ऑफ आया है ऑफिशियल, ये कहीं ना कहीं कट ऑफ मैच कर रहा है 2022 के फोर्थ फिफ्थ राउंड कट ऑफ के, तो उसी हिसाब से मैंने ये प्रिडिक्ट करा, ठीक है। सिमिलरली जो O B C N C L वाले बच्चे हैं, उन जिनका भी रैंक 1400 के आसपास, 1400 के आसपास है, डेफिनेटली उनको चांसेस है कि कोई ना कोई आइजर अलॉट हो जाएगा फिफ्थ राउंड तक, फोर्थ फिफ्थ राउंड तक। फोर्थ ऑफिशियल है, फिफ्थ तक मतलब जो स्पॉट राउंड होंगे उसमें। यार देखो जो पी डब्ल्यू डी वाले बच्चे हैं उनका ये ना मैक्सिमम है। अगर, अगर देख लो आप, अगर आपके रैंक यार मतलब साठ पचपन, ठीक है, साठ पचपन आ रहे हैं तो डेफिनेटली आप सेफ जोन में आपको कोई ना कोई आइजर अलॉट हो जाएगा। सिमिलरली कश्मीरी जो माइग्रेंट्स वाले स्टूडेंट हैं, देख लो 38 इसमें हैं, तो मतलब आपको डेफिनेटली आप मान के चल सकते हो अगर।